चाचा शिवपाल सिंह बनेंगे मझिया और अखिलेश ओवैसी का होगा मिलन। लोकसभा चुनाव से पहले UTTARPRADESH में दिख रही एक नई सियासी जोड़ी। शिवपाल सिंह ने ओवैसी से मांगे बेहतर उम्मीदवारों के नाम और कहा टिकट दिलवाने का काम मेरा। सपा नेता के प्रस्ताव ने मचा दिया तहलका। इधर शिवपाल सिंह ने किया ऐलान तो उधर विरोधी होने लगे हलकान। देखिए चाचा के प्रपोजल पर ओवैसी ने क्या कहा। एक तरफ जयंत चौधरी दादा को भारत रत्न मिलने के बाद बदले बदले से दिख रहे हैं, तो दूसरी तरफ UTTARPRADESH में एक नई सियासी जोड़ी बनने के संकेत मिलने लगे हैं। जो ओवैसी अब तक सपा के लिए वोट कटुआ साबित हो रहे थे, अब चाचा शिवपाल सिंह की रणनीति ने उन्हें सपा के लिए तुरुप का इक्का बनाने का संकेत दे दिया है। लेकिन बादशाह की पोजीशन में अखिलेश यादव ही रहेंगे। ओवैसी के एक बयान को सुनने के बाद शिवपाल सिंह ने ऐसा पासा फेंका है कि अब ओवैसी हां करेंगे तो भी फंसेंगे और ना की तो फिर सपा के पास उनके खिलाफ बोलने का पहलू भी मिल जाएगा। ओवैसी ने सपा पर कटाक्ष करते हुए कहा था कि अल्पसंख्यक सपा के लिए सिर्फ दरी बिछाने का काम करेंगे, तो अब शिवपाल सिंह ने साफ कर दिया है अल्पसंख्यकों के लिए सपा की रणनीति क्या है। शिवपाल सिंह ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए ओवैसी और उनकी पार्टी के प्रवक्ताओं की बोलती बंद कर दी। सपा महासचिव शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी राज्यसभा के अच्छे प्रत्याशी का नाम बताएं, उसे टिकट देने के लिए हम राष्ट्रीय अध्यक्ष से बात करेंगे। इधर शिवपाल सिंह यादव ने खुला ऑफर दिया तो उधर ओवैसी की पार्टी में सन्नाटा फैल गया। जिस मजलूमियत के मुद्दे को उछालकर ओवैसी सपा को घेरने चले थे, तो अब वो खुद उसी जाल में फंस गए और अब सपा इंतजार कर रही है कि ओवैसी जब बोलेंगे तो क्या बोलेंगे। शिवपाल सिंह ने कहा कि वो ओवैसी का काफी सम्मान करते हैं, कोई उचित नाम हो तो वो सुझा सकते हैं। दरअसल लोकसभा सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने बजट सत्र में केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि देश के सत्रह करोड़ मुसलमान गुस्से में हैं, सरकार अपनी नीतियों के आधार पर मुस्लिमों को हाशिए पर धकेल रही है। उन्होंने कहा कि सत्रह करोड़ नागरिकों के मन में अविश्वास पैदा करना घातक है। ओवैसी ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के बाद बाईस जनवरी को ही प्राण प्रतिष्ठा के संदर्भ में कहा कि ऐसा लगता है कि पीएम मोदी लोकतांत्रिक देश के प्रधानमंत्री नहीं, पुजारी या सम्राट बन चुके हैं। ओवैसी ने जहां बीजेपी पर निशाना साधा तो वहीं सपा को लेकर भी आग उगली थी और अब उसी को लेकर शिवपाल सिंह यादव ने उन्हें ऑफर दिया है। अगर ओवैसी ने नाम बताए तो फिर सपा का रुख क्या होगा वो देखने वाली बात होगी, लेकिन अगर नामों का सुझाव नहीं दिया तो इतना तय है कि अब सपा ओवैसी को आसानी से नहीं छोड़ेगी। अपनी सियासी रोटियां सेंकने के लिए ओवैसी सपा को निशाने पर ले रहे थे, लेकिन शिवपाल सिंह यादव ने उन्हें उन्हीं की चाल से सियासी तौर पर बैकफुट पर धकेल दिया। ओवैसी का हैदराबाद में काफी असर दिखता है और वो अलग-अलग राज्यों में भी अपनी पार्टी का जनाधार बढ़ाने में लगे हैं। UTTARPRADESH में भी वो अपने लिए संभावनाएं देख रहे हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए अक्सर वो कभी बीजेपी तो कभी सपा पर निशाना साधते हैं, लेकिन अब की बार वो अपने ही निशाने पर आ गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.